सब्सक्राइब करें chiko's recipes को और बेल आइकन को टैप करें मेरी हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्णा। chiko's recipes में आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करूंगी तीसरे नवरात्रे की। इस दिन किस माँ की पूजा की जाती है, पूजा का क्या विधान है, क्या मंत्र है और माँ को भोग में क्या पसंद है और उन्हें कौन से फूल चढ़ाएं कि माँ की कृपा सब पर बनी रहे। मानवता व धर्म की रक्षा हेतु ईश्वरीय शक्ति का किसी न किसी रूप में अवतार होता रहता है, क्योंकि धरती पर सुख समृद्धि बिना देव देवी की कृपा के हो ही नहीं सकती। दैत्यों के संहार व अनाचार को हटाने हेतु ही माँ दुर्गा नव रूपों में प्रकट हुई, जिसमें माँ दुर्गा की तृतीय मूर्ति को चंद्रघंटा के नाम से जाना जाता है। और तीसरी नवरात्रि माँ के नौ रूपों में से एक रूप माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाती है। माँ श्रद्धालु भक्तों की भय, पीड़ा व दुखों को मिटाने वाली है, भक्तजनों के मनोरथ को पूर्ण करने वाली है। देवी के इस रूप की उत्पत्ति नवरात्रि के तीसरे दिन होती है। इनकी कृपा से व्यक्ति की घ्राण शक्ति और दिव्य होती है। वह कई तरह की खुशबुओं को एक साथ आनंद लेने में सक्षम हो जाता है। माँ दैत्यों का वध करके देव, दनुज, मनुजों के हितों की रक्षा करने वाली है। जिनके घंटा में आह्लादकारी चंद्रमा स्थित हो, उन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। जिनकी कांति सुवर्ण रंग की है, ऐसी नवदुर्गा के इस तृतीय प्रतिमा को चंद्रघंटा के नाम से जाना जाता है। यह दैत्यों का संहार भयानक घंटे की नाद से करती है। माता सिंह पर सवार होकर जगत के कल्याण हेतु दुष्ट दैत्यों को मारती है। माँ का यह रूप शत्रुओं को मारने हेतु सदैव तत्पर रहता है। माँ चंद्रघंटा का जो मंत्र है वो इस प्रकार से है। देवी प्रचंड दौर दंड दैत्य दर्प विनाशिनी, रूपम देही जयम देही यशो देही द्विषो जही। तो अब चंद्रघंटा की पूजा आपको कैसे करनी है? माँ चंद्रघंटा की पूजा शास्त्रीय विधान को अपनाते हुए ही करनी चाहिए। शारीरिक शुद्धता के साथ साथ मन की पवित्रता का भी ध्यान रखना जरूरी है।
इस दिन माता की पूजा विविध प्रकार के सुगंधित फूलों तथा नैवेद्य व इत्र से करने का विधान है, जिससे साधक को वांछित फलों की प्राप्ति होती है। शरीर में उत्पन्न पीड़ाओं का अंत होता है। पूजा व क्षमा प्रार्थना के बाद माँ को प्रणाम करते हुए पूजा व आराधना को माता को अर्पण कर देना चाहिए। भगवती चंद्रघंटा का ध्यान, स्तोत्र और कवच का पाठ करने से मणिपुर चक्र जागृत हो जाता है और सांसारिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। इनकी आराधना से प्राप्त होने वाला सद्गुण एक यह भी है कि साधक में वीरता, निर्भरता के साथ साथ सौम्यता एवं विनम्रता का विकास भी होता है। तो माँ चंद्रघंटा की पूजा करें, उन्हें लाल रंग के फूल चढ़ाएँ और माँ चंद्रघंटा को सफ़ेद रंग का भोग लगाएँ। दूध से बनी चीज़ें जैसे चावल की खीर, मखाने की खीर, रबड़ी, दूध के पेड़े या साबूदाने की खीर का भोग लगा सकते हैं। यानी कि जो भी भोग लगाए, माँ के भोग की थाली में सफ़ेद चीज़ का पकवान ज़रूर होना चाहिए। माँ चंद्रघंटा देवी की पूजा करने से गुरु के कष्टों से भी आराम मिलता है, धन की कमी दूर होती है, संतान और पति सुखी रहते हैं और चंद्रमा कुंडली में बलवान स्थिति में आ जाता है और मन में शांति मिलती है। माँ चंद्रघंटा की कथा। माँ चंद्रघंटा असुरों के विनाश हेतु माँ दुर्गा के तृतीय रूप में अवतरित होती है, जो भयंकर दैत्य सेनाओं का संहार करके देवताओं को उनका भाग दिलाती है, भक्तों को वांछित फल दिलाने वाली है। आप संपूर्ण जगत की पीड़ा का नाश करने वाली हैं, जिससे समस्त शास्त्रों का ज्ञान होता है, वह मेधा शक्ति आप ही हैं। दुर्गा भव सागर से उतारने वाली भी आप ही हैं। आपका मुख मंद मुस्कान से सुशोभित, निर्मल, पूर्ण चंद्रमा के बिंब का अनुकरण करने वाला और उत्तम सुवर्ण की मनोहर कांति से कमनीय है। तो भी उसे देखकर महिषासुर को क्रोध हुआ और अचानक उसने उस पर प्रहार कर दिया। यह बड़े आश्चर्य की बात है कि जब देवी का वही मुख क्रोध से युक्त होने पर उगते चंद्रमा की भांति लाल और तनी हुई भौहों के कारण विकराल हो उठा। तब उसे देखकर जो महिषासुर के प्राण तुरंत निकल गए, यह उससे भी बढ़कर आश्चर्य की बात है, क्योंकि क्रोध में भरे हुए यमराज को देखकर भला कौन जीवित रह सकता है। हे देवी, आप प्रसन्न हो, परमात्मा स्वरूपा आपके प्रसन्न होने पर जगत का अभ्युदय होता है और क्रोध में भर जाने पर आप तत्काल ही कितने कुलों का नाश कर डालती हैं। यह बात अभी अनुभव में आई है, क्योंकि महिषासुर की यह विशाल सेना क्षण भर में आपके कोप से नष्ट हो गई है। कहते हैं, देवी चंद्रघंटा ने राक्षस समूहों का संहार करने के लिए जैसे ही धनुष की टंकार को धरा व गगन में गुजा दिया, वैसे ही माँ के वाहन सिंह ने भी दहाड़ना आरंभ कर दिया और माता फिर घंटे के शब्द से उस ध्वनि को और बढ़ा दिया, जिससे धनुष की टंकार, सिंह की दहाड़ और घंटे की ध्वनि से संपूर्ण दिशाएं गूंज उठी। उस भयंकर शब्द व अपने प्रताप से वह दैत्यों के समूह का संहार कर विजयी हुई। तो ये थी कथा माँ चंद्रघंटा की। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हमेशा की तरह आप अपने सुझाव देते रहें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।